हेलो मेरे नन्हे दोस्तों, मेरे चैनल Kahani Didi पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं यानी कि आपकी Kahani Didi आज आपको पंचतंत्र की एक बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी सुनाने वाली हूँ। कहानी का नाम है मेढकों का राजा कौन। तो हुआ यूँ बच्चों कि एक बार एक तालाब के किनारे बहुत से मेढक रहा करते थे। वहाँ हर ओर पानी ही पानी था। वे सभी बड़े आराम से एक साथ मिलजुल कर रहते थे। कोई किसी को हानि नहीं पहुंचाता था। लेकिन अपने समुदाय में बदलाव के लिए, यानी कि अपनी सोसाइटी में चेंजेस के लिए उनमें से कुछ मेढक एक राजा चाहते थे। अब वैसे तो हर तरह से उनके जीवन में शांति ही शांति थी, सुख ही सुख था, कोई टेंशन नहीं थी, लेकिन फिर भी वह सभी अपने लिए एक राजा अपॉइंट करना चाहते थे जो हर मेढक के ऊपर नज़र रखे और अपनी सोसाइटी के लोगों में डिसिप्लिन रखे। उन मेढकों ने इस चीज़ के लिए देवदूत से प्रार्थना की, देवदूत यानी कि एंजल्स, और कहा, हे देवदूत, हमें कृपया राजा दीजिए। अब मेढकों को इस प्रकार एक साथ चिल्लाते हुए, टर्राते हुए देखकर देवदूत हंसने लगे और उन्होंने एक लकड़ी का बड़ा भारी टुकड़ा तालाब में गिरा दिया। सारे मेढक उसके नीचे दब गए। पर इसके बाद भी मेढक शांत नहीं हुए और लगातार आवाज करके अपने लिए राजा की मांग करते रहे। इस तरह से उनकी लगातार राजा की मांग को सुनते हुए देवदूत बहुत परेशान हो गए और उन्होंने मेढकों को सबक सिखाने के लिए एक बगुले को उनका राजा बना दिया। वह बगुला सभी मेढकों पर पूरी नजर रखता और जैसे ही कोई मेढक थोड़ा ज्यादा उछलता वह उसे फटाफट खा लेता। इस प्रकार एक एक करके वह बगुला सभी मेढक खा गया। इस तरह मेढकों ने जिद करके अपनी राजा की मांग तो मनवा ली, मगर इस बेकार की जिद की वजह से उन सभी को अपनी जान गंवानी पड़ी। तो देखा बच्चों, आपने इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिली? हमें ये शिक्षा मिली इस कहानी से कि जितना भी जैसा भी मिले हमें उसी में संतुष्ट यानी कि सेटिस्फाइड और खुश रहना चाहिए। कई बार ज़्यादा के लालच में हम खुद को ही मुसीबत में डाल लेते हैं और अपना ही नुकसान कर बैठते हैं अपने आप। तो बच्चों, अगर आपको आज की कहानी पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। साथ ही सब्सक्राइब करें मेरे चैनल Kahani Didi को प्यारी प्यारी और मज़ेदार कहानियों के लिए। अभी के लिए बस इतना ही। मिलती हूँ अगली बार एक नई और मज़ेदार कहानी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय बच्चों।